सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
दुनिया में देव हजारों हैं, बजरंग बली का क्या कहना। हनुमान जी ने अपने सेवा कार्यों से अपनी पहचान बनाई। और वो सेवा किसकी करते हैं? वो किनके इष्ट हैं, किनके दास हैं? वो श्री राम जी को अपना इष्ट मानते हैं और राम जी के सेवक हैं। यानी कि श्री राम के कार्यों को वो अपना कार्य मानते हैं, श्री राम जी की सेवा को जीवन का लक्ष्य मानते हैं। क्योंकि हनुमान जी को एक सूत्र समझ में आ गया कि नारायण की सेवा सबकी सेवा। और यहां पर नारायण सेवा संस्थान में आपने एक चीज देखी होगी, नारायण सेवा संस्थान का नाम देखिए, नारायण की सेवा। यहां पर जो भी अपनी सेवाएं अर्पित करता है वो हनुमान जी के पद चिन्हों पर ही तो है। हनुमान जी ने श्री राम का कार्य किया, दुनिया हनुमान को जानती है। और यहाँ का एक सूत्र है, नर सेवा नारायण सेवा। भगवान के उन जीवों की सहायता करें जिनको हमारी जरूरत है। एक बार किसी ने हमसे प्रश्न किया, साध्वी जी आप कहती हैं दिव्यांग लोगों की सहायता करनी चाहिए, बेरोजगार लोगों को स्वावलंबी बनाना चाहिए, ऐसे लोगों की जो अपाहिज हैं, निर्धन हैं, जो अंग भंग की स्थिति से गुजरे हैं, उनके ऊपर उपकार होना चाहिए। ये तो कर्मों की वजह से ऐसे हैं और अपने कर्मों का फल झेल रहे हैं, हम क्यों सहायता करें? मुझसे किसी ने प्रश्न किया। मैंने कहा माना कोई ना कोई कर्म इनका सामने आया और जिसकी प्रतिक्रिया स्वरूप ये सब हुआ। और अगर कर्म ही प्रधान रख दो तो फिर इंसानियत, मानवता, करुणा, इन गुणों का औचित्य समाज में खत्म हो जाएगा। अहल्या का उद्धार श्री राम जी ने करके क्या समझाया?
कि अहल्या अगर श्रापित हो गई है, उसका कोई कर्म सामने आ गया तो अपने जीवन की करुणा को वहां पर लगाओ और व्यक्ति का उद्धार कर दो। ये मानव और मानवता पर ही टिका हुआ ये धर्म है। हमारे अंदर से अगर संवेदना को खत्म कर दिया जाए, करुणा को खत्म कर दे, मानवता को खत्म कर दे, तो हम तो मानव नहीं रहेंगे, दानव बन जाएंगे। करुणा, संवेदना, मानवता ही तो हमें मानव बनाती है और हमारी मानवता, हमारी संवेदना यही कहती है कि ऐसे लोगों की सहायता की जाए, इन तक सहायता पहुंचाई जाए। और नारायण सेवा संस्थान इसी महान उद्देश्य को लेकर आगे बढ़ रहा है। महर्षि वेदव्यास जी श्रीमद् भागवत महापुराण में ऐसे अनमोल सूत्र हमारे सामने रख रहे हैं। आपको हम श्रीमद् भागवत महापुराण के प्रथम स्कंद की ओर लेकर चलते हैं। श्रीमद् भागवत महापुराण के प्रथम स्कंद का प्रथम श्लोक और भागवत महापुराण के अंतिम स्कंद के अंतिम अध्यायों के अंतिम श्लोक एक ही बिगुल बजा रहे हैं। जानते हो कौन सा? सत्य के मार्ग पर चलो। और भागवत महापुराण के प्रथम स्कंद में प्रथम श्लोक में महर्षि वेदव्यास जी एक मंगलाचरण करते हुए हमें कुछ समझाते हैं। वो मंगलाचरण क्या है, आइए श्रवण करते हैं। जन्माद्यस्य यतो अन्वयादि तरत अर्थेष्वभिज्ञः स्वराट् तेने ब्रह्महृदा य आदिकवये मुह्यन्ति यत् सूरयः। तेजो वारि मृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा। धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहुकं सत्यं परं धीमहि। सत्यं परं धीमहि। सत्यं परं धीमहि।
वह कहते हैं जिससे इस जगत का निर्माण हुआ है, जो इस जगत को चला रहा है, जो समय आने पर इसको संहार की स्थिति में भी ले जाता है, जो जड़ नहीं चेतन है, जो ब्रह्मा अथवा हिरण्यगर्भ नहीं है, अपितु वो उस शक्ति की बात कर रहे हैं जिसने इस पूरे ब्रह्मांड का निर्माण किया है, जो त्रिगुणातीत है, जो माया में लिप्त नहीं है, लेकिन माया उससे परे नहीं है। मैं उसी सत्य स्वरूप परमात्मा का ध्यान करता हूं। सत्यं परं धीमहि, आप भी सत्य स्वरूप परमात्मा का ध्यान करो। और यही बात वो भागवत के अंत में लिख रहे हैं और अंतिम अध्याय के अंतिम श्लोकों में। सत्य का ध्यान, सत्य क्या है? आपसे मैं प्रश्न पूछती हूं, सत्य क्या है? आप उत्तर देंगे परमात्मा। ठीक है, मैं आपसे दूसरा प्रश्न पूछती हूं, परमात्मा क्या है? आप कहेंगे सत्य। कोई समाधान हुआ? समाधान तो नहीं हुआ। मैं आपसे प्रश्न पूछती हूं, ये किसका घर है? आप कहोगे जिसका मैं बेटा हूं। अच्छा भाई साहब, आप किसके बेटे हैं? जिसका ये घर है। भाई साहब मुझे बताइए ये घर किसका है? वो कहते बहन जी बताया तो, जिसका मैं बेटा हूं उसका ये घर है। अरे भाई साहब ये घर किसका है, आप बेटे किसके हैं? आप कहते हो जिसका वो घर है उसका मैं बेटा हूं, मैं बेटा उसका हूं जिसका ये घर है। कोई उत्तर मिला? ये है पहेली। पहेली को पहेली में उत्तर दे दिया तो समाधान कैसे मिलेगा? कहते सत्यं परं धीमहि। हम सत्य स्वरूप परमात्मा का ध्यान कैसे धरें? इसके लिए सत्य को जानना जरूरी है। वो चाहते तो लिख सकते थे कृष्णं परं धीमहि, सत्यं परं धीमहि की जगह लिख सकते थे रामं परं धीमहि, देवीं परां धीमहि। वो लिख सकते थे कि सत्य ही राम है, सत्य ही कृष्ण है, सत्य ही देवी स्वरूपा शक्ति है। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं लिखा। जानते हो क्यों? क्योंकि वेद व्यास जी ने अपने ध्यान के नेत्र के द्वारा ये जान लिया था कि आने वाले समय में ऐसी स्थितियां पैदा हो सकती है कि राम को मानने वाले अपना एक अलग वर्ग तैयार कर लेंगे, कृष्ण को मानने वाले अपना एक अलग समुदाय संप्रदाय बना लेंगे। देवी शक्ति को मानने वाले, उनके प्रति आस्था रखने वाले अलग ही बात कहेंगे। अगर मैंने ये शब्द प्रयोग में लेकर आया तो इनका अर्थों का अनर्थ कर दिया जाएगा। क्यों ना मैं इस परम शक्ति के लिए सत्य शब्द का प्रयोग करूं। राम भी वही शक्ति है, कृष्ण भी वही शक्ति है, दुर्गा भी उसी से निकली है। समय समय पर महान शक्तियां इस धरती पर अवतार धारण करती हैं ताकि वो सारी मानव जाति का मार्गदर्शन उनको करती रहे और उनको मार्गदर्शन मिलता रहे। लेकिन हम समझ नहीं पाते, मत मतांतरों में फंस जाते हैं। शिव के भक्त अपने आप को कहते शायद शैव धर्म ही सबसे बड़ा है। राम के अनुयायी कहते हैं कि राम से बड़ी कोई शक्ति नहीं। कृष्ण के प्रशंसक कहते हैं अरे कृष्ण जैसा तो कोई महान नेता, राजनीतिज्ञ और इतनी कलाओं का ज्ञाता धरती पर हुआ नहीं। सब अलग अलग धारणाओं में बह रहे हैं, लेकिन अज्ञानता के कारण उन्हें यह नहीं पता वो एक ही तो है। त्रेता में जो राम बनकर आया, द्वापर में उसने कृष्ण का रूप धारण कर लिया। समय समय पर वो रूप धारण करता है। हरि अनंत हरि कथा अनंता, जितने उसके रूप हैं उतनी उसकी अनंत कथाएं हैं। हम कब समझेंगे? इसलिए ये जो आप Kumbh पर्व पर उपस्थित हुए हैं, जानते हैं क्यों? मात्र गोता लगाना या भ्रमण करना आपका मंतव्य बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आज आपको बताएंगे कि सत्यंग परंग धीमहि का इस Kumbh पर्व के साथ क्या संबंध है और ये Kumbh हमें क्या सिखाना चाहता है। Kumbh हमारी सांस्कृतिक आस्था का सबसे बड़ा प्रतीक, लोक मानव परंपरा की सबसे बड़ी शक्ति का परिचायक है ये Kumbh पर्व। ये ऐसा पर्व है जहां राम के भक्त भी आते हैं, कृष्ण को मानने वाले भी आते हैं, जहां शैव भक्त भी पहुंचते हैं, जहां दिगंबर भी पहुंचते हैं, जहां श्वेतांबर भी पहुंचते हैं, जहां पर निराकार भी पहुंचते हैं, साकार को मानने वाले भी पहुंचते हैं। ये है हमारे भारत का Kumbh जो सबको एकजुट करने का सामर्थ्य रखता है। ये वो Kumbh पर्व है जहां पर अमीर का भी सम्मान है और गरीब का भी सम्मान है। यहाँ गरीबों का आना भी उतना ही पूजनीय माना जाता है जितना अमीरों का आना भी पूजनीय माना जाता है। यही तो वो पवित्र धरती बन जाती है कि नागा साधु जब अपनी भक्ति चरम उत्कर्ष और भक्ति की गंगा में गोता लगाने आते हैं तो उनको देखकर कभी पापमयी विचार पैदा नहीं होते। ये Kumbh जैसी धरती जहां पर अनेकों संत एकजुट होकर अपनी तपस्या की संकीर्ण शक्तियों से ऊपर उठकर महान अपनी संकेत देते हैं और दुनिया को एकजुटता का संदेश दे देते हैं। यही सत्य है, यही भारत की संस्कृति है, यही सनातन संस्कृति है। और ये वो धरती है जिसे विश्ववारा संस्कृति का नाम दिया गया।
और ये विश्ववारा संस्कृति में विदेशों से सैलानी आते हैं ये देखने के लिए कि आखिर क्या है भारत की संस्कृति, आखिर क्या है भारत की आस्था, आखिर क्या है भारत की मान्यता। आओ देखो। मैं आज इस श्रद्धा चैनल से न केवल भारत को और भारत में रहने वाले उनके संबंधियों को उन्हीं के द्वारा ये संदेश देती हूं, अगर किसी विश्ववारा संस्कृति के दर्शन करने हैं तो हमारे भारत की धरती में जहां Kumbh लगता है, आप आइए, हम आपको अपनी सनातन संस्कृति का दर्शन करवाते हैं, जहां सभी एक ही ध्वजा के नीचे खड़े हैं। यहाँ तरह तरह के अखाड़े हैं, तरह तरह की परंपराएं हैं, तरह तरह के आग्रह हैं। हमारी भक्ति की विविधता तो देखिए, वॉल्यूम कम करें अपना। यहाँ भक्ति की विविधता देखिए, यहाँ सत्य का दर्शन तो कीजिए। आप जानते हैं वायसराय लिन हुए हैं एक, उन्होंने एक बार हमारे पंडित मदन मोहन मालवीय जी से एक प्रश्न पूछा। उन्होंने कहा, मदन मोहन जी मुझे इस प्रश्न का उत्तर दो, जब Kumbh लगता है लाखों की संख्या में लोग पहुंच जाते हैं, इतने लोगों को इनविटेशन कैसे देते हैं आप? एक अंग्रेज अधिकारी का प्रश्न है। इस प्रश्न का उत्तर देने से पूर्व मदन मोहन मालवीय जी मुस्कुरा दिए। उन्होंने कहा, Kumbh पर्व में इनविटेशन नहीं बनाए जाते, ये हमारी भारतीय संस्कृति का पंचांग है जो अपने आप सभी को न्योता देता है और Kumbh में वो इकट्ठे हो जाते हैं। हमारी संस्कृति की महानता देखिए, इसमें एक एक व्यक्ति को, एक एक साधु महात्मा को, एक एक योगी को, एक एक साधक को इनविटेशन नहीं मिलता। ये संस्कृति का पंचांग कहता है इकट्ठे हो जाओ, ये ग्रह नक्षत्रों की दिव्य तरंगे तुम्हारे स्नान के लिए तुम्हें आह्वान कर रही है, आओ और इस पवित्र तरंगों का लाभ ले लो। महात्मा गांधी जब अफ्रीका से वापस आए अपनी वकालत का काम पूरा कर, उन्होंने भारत में जब पहली बार Kumbh देखा, उन्होंने कहा ये Kumbh में दूसरा भारत बसता है, इसमें हमारी भक्ति की विविधता मुझे दिखाई देती है। अगर मुझसे कोई Kumbh की परिभाषा पूछे तो मैं कहूंगी Kumbh मेरा दूसरा भारत है। अगर पूरे विशाल भारत को एक जगह पर देखना है तो जहां Kumbh लगता है वहां पहुंच जाना, आपको भारत दिख जाएगा। यही प्रश्न एक बार यूरोपीय संस्कृति में पले पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, उनसे किसी ने पूछ लिया। वो यूरोपीय संस्कृति से प्रभावित बहुत थे। कहते नेहरू जी, Kumbh की परिभाषा अगर आपसे पूछे तो क्या देंगे?
जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा, कुंभ को मैं समग्र भारत का नाम देने में समर्थन करता हूँ। ये मेरा समग्र भारत है, इसमें भारत की संपूर्ण छटा दिखाई देती है, भारत की विविधता। जो लोग अपने आप को अलग मानते हैं, यही धरती है, यही कुंभ है जो सबको एकजुट कर देता है और एक आकाश के नीचे सबको ले आता है। यह है हमारा राष्ट्र, ये हमारे राष्ट्र की सांस्कृतिक अस्मिता है, यही लोक मानव है, यही लोक आस्था है। अगर हमारे भारत राष्ट्र को खंगालने निकले तो ऐसे रत्न मिलेंगे जिनको देख देख कर विदेशी सैलानी तो नतमस्तक होंगे ही होंगे, हमारे अपने वंशज भी नतमस्तक हो जाएंगे। इसलिए ये राष्ट्र हमारा पूजनीय है, इसका आराधन करें, इसको नमन करें। हमारे ऋषियों की ये पवित्र स्थली है जिनकी वजह से इस धरती का अध्यात्म बचा है, जिनकी वजह से हमारी संस्कृति बची है, हमारी धरोहर बची है। और ऐसी छटा केवल भारत राष्ट्र में मिलती है। हम ऐसे राष्ट्र को आराधन करते हैं, ऐसे राष्ट्र को नमन करते हैं।
तन से मन से और धन से, तन मन धन और जीवन से हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र
आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन।
तन से मन से और धन से, तन मन धन और जीवन से हम करें राष्ट्र का वंदन, हम करें राष्ट्र का
आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन,
आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन,
हम करें राष्ट्र आराधन।
अंतर से मुख से कृत से, निश्चल हो निर्मल मत से, अंतर से मुख से कृत से, निश्चल हो निर्मल मत से, श्रद्धा से मस्तक नत से, हम करें राष्ट्र अभिवादन, हम करें राष्ट्र अभिवादन, राष्ट्र आराधन, आराधन,
हम करें
हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन। अपने हंसते से सबसे, अपने खिलते यौवन से, अपने हंसते से सबसे, अपने खिलते यौवन से, प्रौढ़ता पूर्ण जीवन से, हम करें राष्ट्र का अर्चन, हम करें राष्ट्र का अर्चन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन। तन से मन से और धन से, तन मन धन और जीवन से, हम करें राष्ट्र का वंदन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन।
जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा,
वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा।
हम करें राष्ट्रीय आराधन, हम करें राष्ट्रीय आराधन, हम करें राष्ट्रीय आराधन, हम करें राष्ट्रीय आराधन।
अपने अतीत को पढ़कर अपना इतिहास उलटकर, अपने अतीत को पढ़कर अपना इतिहास उलटकर, अपना भवितव्य समझकर, हम करें राष्ट्र का चिंतन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन।
है याद हमें युग युग की जलती अनेक घटनाएं, है याद हमें युग युग की जलती अनेक घटनाएं, जो माँ की सेवा पग पर आई बनकर विपदाएं। हमने अभिषेक किया था जननी अरशो शोणित से, हमने श्रृंगार किया था माता का अरे मुंडों से, हमने तो उसे दिया था संस्कृत के उच्च सिंहासन, माँ जिस पर बैठी सुख से करती थी जग का शासन। अब काल चक्र की गति से वह टूट गया सिंहासन, अपना तन मन धन देकर हम करें पुनः संस्थापन, हम करें पुनः संस्थापन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन। तन से मन से और धन से, तन मन धन और जीवन से, तन से मन से और धन से, तन मन धन और जीवन से, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन, हम करें राष्ट्र आराधन।
भारत माता की,
जय।
भारत के सपूत होकर जयघोष इतनी ठंडी क्यों, मुझे बताइए। भारत माता की, सनातन धर्म की। बहुत सुंदर। हम अपने राष्ट्र का आराधन करें, इसकी संस्कृति को नमन करें। ये कर्म कांडों से मंडित संस्कृति नहीं है, इसके पीछे बहुत सी वैज्ञानिकता छिपी है, इसे समझने की जरूरत है। महर्षि वेदव्यास जी भागवत महापुराण में लिखते हैं कि सूत जी शौनक इत्यादि ऋषियों को कथा सुनाते हुए कहते हैं कि जब महाभारत का युद्ध चल रहा था, उस समय कौरव और पांडव पक्ष के बहुत से वीर वीर गति को प्राप्त हो चुके थे। ऐसे समय में दुर्योधन खून से लथपथ पड़ा, मानो अंतिम श्वासें गिन रहा था। अश्वत्थामा अपने मित्र दुर्योधन के समीप आया और कहने लगा, मित्र तुम युवराज थे, इस महाभारत युद्ध में सबसे बलशाली होकर भी आज तुम खून से लथपथ इस धरा पर पड़े हो, मेरी पीड़ा का कोई अंत नहीं है। लेकिन तुम्हारी इस परिस्थिति को देखकर मैंने ये निर्णय लिया है कि मैं पांडवों से तुम्हारी ऐसी स्थिति का बदला अवश्य लूंगा।
यह सोचकर अश्वत्थामा ने रात्रि के निर्भीड़ अंधकार में पांडवों के शिविर पर मानो आक्रमण कर दिया हो। ये वो समय था जब रात के समय में भगवान श्री कृष्ण पांडवों के पास आए और उनको कहने लगे कि चलो भ्रमण करने चलते हैं। पांडव श्री कृष्ण जी के मार्गदर्शन में रहते थे। पांडवों ने कहा, जी प्रभु, जैसी आपकी इच्छा। पांचों भाई भगवान श्री कृष्ण जी के साथ भ्रमण हेतु चल पड़े। चलने से पूर्व श्री कृष्ण जी ने पांडु पुत्रों से भी यही कहा कि तुम भी चलो, लेकिन वो कुमार कहने लगे, नहीं मामा श्री, युद्ध में हमें बहुत थकावट हो गई है, बहुत क्लांत हो चुके हैं, हम विश्राम चाहते हैं, हम आपके साथ नहीं आ सकते। पांचों पांडव तो भगवान श्री कृष्ण जी के साथ चल दिए, लेकिन द्रौपदी के पांचों पुत्र कृष्ण के कहने से उनके साथ न चलकर विश्राम में चले गए। और ऐसे समय में अश्वत्थामा ने द्रौपदी के पांचों पुत्रों की हत्या कर दी।